Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs के एपिसोड नंबर 713। आज की तारीख है 10 जुलाई 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनैकल और Frontier IAS, और अगर अब तक आपने इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को visit करना ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। पहला क्वेश्चन था, global real estate transparency index 2020 में भारत का रैंक क्या है? तो सही जवाब है 34। और दूसरा क्वेश्चन है, UK India business council UKIBC के पहले भारतीय सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही जवाब है जयंत कृष्णा। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। इंडिया ग्लोबल वीक 2020 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number B, be the revival India and a better new world. India global week 2020 की शुरुआत के लिए 9 जुलाई को पीएम नरेंद्र मोदी ने दुनिया भर के दर्शकों को संबोधित किया। यह आयोजन भारत में व्यापार और निवेश की संभावनाओं पर मुख्य ध्यान देने के साथ 9 जुलाई से 11 जुलाई के दौरान 3 दिनों के लिए आयोजित किया जाएगा। थीम की बात करें तो be the revival India and a better new world. इस कार्यक्रम में सुप्रसिद्ध सितार वादक पंडित रविशंकर के 100वें जन्मदिन पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस कार्यक्रम में उद्योग और सामरिक विषयों के करीब 250 वक्ता भाग लेंगे, 5000 से अधिक दर्शकों के समक्ष अपनी बात रखेंगे। अगला प्रश्न है, किस देश ने वर्ष 2023 तक के निर्धारित लक्ष्य से पहले खसरा और रुबेला दोनों को खत्म कर दिया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी श्रीलंका और मालदीव्स। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में 2023 के लक्ष्य से पहले खसरा और रुबेला को समाप्त करने वाले पहले दो देश श्रीलंका और मालदीव बन गए हैं। किसी देश को खसरा और रुबेला से मुक्त तब समझा जाता है जब देश में 3 साल से अधिक समय तक संक्रमण फैलने के कोई साक्ष्य नहीं हो। मालदीव ने 2009 में खसरा का अंतिम मामला और अक्टूबर 2015 में रुबेला का अंतिम मामला दर्ज किया, जबकि श्रीलंका ने मई 2016 में खसरा और मार्च 2017 में रुबेला के अंतिम स्थानिक मामले की सूचना दी। डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया की क्षेत्रीय निदेशक पूनम खेत्रपाल सिंह है। और यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो रुबेला एक हल्का वायरल संक्रमण है जो बच्चों और युवा वयस्कों में अधिक होता है। वहीं खसरा एक अत्यधिक संक्रामक वायरल बीमारी है और विश्व स्तर पर छोटे बच्चों में मृत्यु का कारण है।
बात करें यहाँ मालदीव्स की तो इसकी कैपिटल है मेल और करेंसी है मालदीवियन रुफिया। श्रीलंका की बात करें तो इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनापुरा कोटे और करेंसी है श्रीलंकन रुपी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री अमादो गोन कुलीबली का निधन हो गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Ivory Coast. Ivory Coast के प्रधानमंत्री अमादो गोन कुलीबली का फ्रांस में दो महीने के चिकित्सा उपचार के लौटने के बाद निधन हो गया। वे सत्तारूढ़ दल के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार थे। श्री कोलीबली की मृत्यु से आगामी राष्ट्रपति चुनाव को लेकर चिंता बढ़ रही है कि अब राष्ट्रपति की पार्टी का प्रतिनिधित्व कौन करेगा, जिन्हें अपने दूसरे कार्यकाल के बाद पद छोड़ना है। एक दशक पहले चुनाव के बाद की हिंसा से राष्ट्रपति अलासाने वतारा सत्ता में है। यहाँ आप उन्हें फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो महात्मा गांधी आईटी और जैव प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो इसका सही जवाब है आइवरी कोस्ट। बात करें यहाँ आइवरी कोस्ट की तो इसकी कैपिटल है यामासोकरो, करेंसी है सीएफए फ्रैंक और वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश में रायतू दिनोत्सव किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 8 जुलाई। आंध्र प्रदेश के चौदहवें मुख्यमंत्री वाई एस राजशेखर रेड्डी की इकहत्तरवीं जयंती को चिन्हित करने के लिए राज्य में 8 जुलाई को रायतू दिनोत्सव किसान दिवस मनाया गया। 8 जुलाई 2019 को पहला रायतू दिनोत्सव किसान दिवस मनाया गया था। उन्होंने 2004 से 2009 तक आंध्र प्रदेश के पूर्ण मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया और 2009 के विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री के रूप में फिर से चुने गए। 2 सितंबर 2009 को वाई राजशेखर रेड्डी की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई। कोविड 19 महामारी के बीच राज्य सरकार ने राज्य में 412 नई एंबुलेंस और 656 नई मोबाइल मेडिकल यूनिट लॉन्च की है। यहाँ आप देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो ऑटो और टैक्सी चालकों की सहायता के लिए किस राज्य ने वाहन मित्र योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और एआई का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है option number C Odisha. Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने BlueIS Bhubaneswar land use intelligence system का शुभारंभ किया है। ब्लूइस के तहत भुवनेश्वर में सभी सरकारी भूमि में परिवर्तन की निगरानी के लिए एक वेब और मोबाइल आधारित समाधान विकसित किया गया है। सरकारी जमीनों की सुरक्षा के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उपयोग करने वाला ओडिशा देश का पहला राज्य बन गया है।
ब्लूइस भुवनेश्वर में सभी सरकारी भूमि का एक भू टैग भंडार है, जो सरकारी भूमि पर होने वाले सभी परिवर्तनों का पता लगाने के लिए हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट इमेजरी के माध्यम से बनाया गया है। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो भूमिहीन किसानों को 1040 करोड़ रुपए का कृषि ऋण प्रदान करने के लिए किस राज्य ने बलराम योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है ओडिशा। बात करें यहाँ पे ओडिशा की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेंपल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है Hirakud dam Mahanadi, Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park. Famous lakes में आता है चिलिका लेक, ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल, चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक। अगला प्रश्न है, राइडर कप किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है option number B golf. Ryder Cup golf खेल से संबंधित है। राइडर कप यूरोप और संयुक्त राज्यों की टीमों के बीच खेला जाने वाला गोल्फ की द्विवार्षिक प्रतियोगिता है। 2020 राइडर कप को एक साल के लिए टाल दिया गया है क्योंकि कोरोना वायरस महामारी में इसका आयोजन मौजूद दर्शकों के साथ सुरक्षित रूप से नहीं किया जा सकता है। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप के बीच मैच 25 से 27 सितंबर को विस्कॉन्सिन यूएसए में होने वाला था, लेकिन अब 24 से 26 सितंबर 2021 तक के पुनर्निर्धारित किया गया है। राइडर कप का नाम अंग्रेजी व्यवसायी सैमुअल राइडर के नाम पर पड़ा, जिन्होंने ट्रॉफी को दान दिया था। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा डेटा सेंटर भवन योटा एन एम वन का उद्घाटन किस भारतीय राज्य में किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Maharashtra. Maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मुंबई के पनवेल में एशिया के सबसे बड़े डेटा सेंटर का उद्घाटन किया है। उद्घाटन के दौरान केंद्रीय सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद भी ऑनलाइन जुड़े हुए थे। ये data centre private company Yotta infrastructure का है, जो हीरानंदानी ग्रुप से जुड़ी हुई है। इस डेटा सेंटर में बहत्तर सौ रैक होंगे और 50 मेगावाट की बिजली के साथ 48 घंटों का बैकअप हमेशा बना रहेगा। ये N M one Panvel data centre park की पांच बड़ी इमारतों में से एक में होगा। जब इन पांचों इमारतों में डेटा सेंटर काम शुरू हो जाएगा तब यहाँ तीस हजार रैक मौजूद होंगे और 210 मेगावाट का बैकअप मौजूद रहेगा। हाल ही में N M one data centre को अमेरिका की तरफ से फॉल्ट टॉलरेंट का टैग हासिल हुआ है। हीरानंदानी ग्रुप के संस्थापक अध्यक्ष हैं निरंजन हीरानंदानी और समूह के सीईओ हैं दर्शन हीरानंदानी। अगला प्रश्न है, युवाओं के डिजिटल कौशल को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी के साथ कौन सी कंपनी ने साझेदारी की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, माइक्रोसॉफ्ट। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी और माइक्रोसॉफ्ट ने अगले एक साल में देश में एक लाख से अधिक युवाओं को डिजिटल कौशल प्रदान करने के लिए एक रणनीतिक साझेदारी की है। माइक्रोसॉफ्ट शिक्षक संसाधनों तक मुफ्त पहुंच प्रदान करने और डिजिटल कार्यक्रम का संचालन करने के लिए एनएसडीसी के ई स्किल इंडिया पोर्टल के साथ सहयोग करेगी। इसके माध्यम से नई पीढ़ी के शिक्षार्थियों को वैसे कौशल उपलब्ध कराए जाएंगे जो डिजिटल अर्थव्यवस्था में कामयाब बनने के लिए आवश्यक है। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो सीबीएसई ने डिजिटल सुरक्षा पर छात्र प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस तकनीकी कंपनी के साथ भागीदारी की है? तो इसका सही जवाब है फेसबुक। अगला प्रश्न है, 6 जुलाई 2021 को कौन सा देश औपचारिक रूप से विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ से हट जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका। अमेरिका ने 6 जुलाई को औपचारिक रूप से संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस को यह सूचना दी कि अमेरिका 6 जुलाई 2021 के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन से हट जाएगा। अमेरिका 21 जून 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन का सदस्य बना। विश्व स्वास्थ्य संगठन में भाग लेने की शर्त के अनुसार अगर अमेरिका विश्व स्वास्थ्य संगठन से हटना चाहता है तो उसे एक साल पहले आवेदन करना होगा, साथ ही उसे संबंधित सभी वित्तीय जिम्मेदारियां पूरी करनी होंगी। अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ पर वायरस के प्रकोप पर चीन के साथ साइडिंग का आरोप लगाया है। अप्रैल में अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ को धन देना बंद कर दिया था। और यहाँ पे एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस एधनोम। बात करें यूएसए की तो इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी और करेंसी है यूएस डॉलर। अगला प्रश्न है, कोरोना वायरस के कारण इस साल कौन सा बैडमिंटन टूर्नामेंट रद्द कर दिया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी डच ओपन और चीन मास्टर्स दोनों। कोरोना वायरस के कारण बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन बीडब्ल्यूएफ द्वारा चाइना मास्टर्स 2020 और डच ओपन 2020 को रद्द कर दिया गया है। नीदरलैंड में 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक डच ओपन का आयोजन किया जाना था। कोरोना वायरस महामारी के कारण वर्ष की शुरुआत में चाइना मास्टर्स 2020 को अपने मूल स्लॉट से पहले दो पुनर्निर्धारित किया गया था। बात कर लेते हैं आज के सेशन की एक क्विक समरी की। इंडिया ग्लोबल वीक 2020 की थीम क्या है?
Be the revival India and a better new world. कौन से देश मीजल्स और रुबेला से कंप्लीटली मुक्त हो चुके हैं? मालदीव्स और श्रीलंका। पीएम अमादो गोन कुलिबन जिनका निधन हो गया है, वे किस देश के प्रधानमंत्री थे? आइवरी कोस्ट। आंध्र प्रदेश में फार्मर्स डे कब मनाया गया है? जुलाई 8 को। Space technology and AI for government lands किस राज्य में शुरू किया गया है? ओडिशा। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? गोल्फ से। एशिया का largest data centre building Yotta N M one कहां पर बनाया गया है? महाराष्ट्र में। डिजिटल स्किल्स फॉर यूथ के लिए एनएसडीसी ने किसके साथ समझौता किया है? माइक्रोसॉफ्ट के साथ। जुलाई 6 2021 को कौन सा देश WHO से अपना नाम विड्रॉ कर लेगा? यूएस से। कौन से बैडमिंटन टूर्नामेंट कैंसिल कर दिए गए हैं? चाइना मास्टर्स 2020 और डच ओपन 2020। बात कर लेते हैं आज के क्विज फॉर द डे की। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? और दूसरा क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश में रायतू दिनोत्सव किसान दिवस कब मनाया जाता है? और अगर अब तक आपने इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स S S C C G L pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.